Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So NTA UGC-NET Paper 1 preparation में unit number 10 higher education system का फर्स्ट लेक्चर आज मैं लेकर आई हूँ, जिसमें हम कवर करेंगे Ancient Indian Universities यानी कि प्राचीन भारतीय विश्वविद्यालय। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कोई भी शिफ्ट UGC NET exam में ऐसी नहीं होती जिसमें इस टॉपिक में से क्वेश्चंस ना पूछे जाएं। सो, इस वीडियो में एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं सबको हम डिटेल में कवर करेंगे। सो टोटल 10 यूनिवर्सिटीज हैं, तक्षशिला, नालंदा, वल्लभी, विक्रमशिला एंड उदंतपुरी। ये पांच यूनिवर्सिटीज को आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे और बाकी के यूनिवर्सिटीज नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो एग्जाम में पूछा जाता है कि जैसे तक्षशिला यूनिवर्सिटी कहाँ है, कब बनाई गई, कौन कौन से सब्जेक्ट्स यहाँ पर पढ़ाए जाते थे, या फिर एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि विश्व की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी कौन सी है। तो वो हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को ध्यान में रखते हुए ही ये सेशन मैं आपके लिए आज लेकर आई हूँ। जिस पर आगे जाने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप भी दिसंबर एग्जाम की टार-, को टारगेट कर रहे हो एंड चाहते हो कि शॉर्ट पीरियड में आपका एग्जाम qualify हो जाए तो Paper 1 पर जरूर ध्यान दीजिए। एंड Paper 1 के स्मार्ट प्रिपरेशन के लिए complete course हम लेकर आए हैं जो कि एग्जामिनेशन के लेटेस्ट डिफिकल्टी लेवल और बिल्कुल नए पैटर्न के हिसाब से बनाए गए हैं। सो Paper 1 की टोटल 10 यूनिट्स को यहाँ पर डेली लाइव लेक्चर्स के साथ कवर किया जाएगा। Hindi इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में कोर्सेज अवेलेबल हैं। Full syllabus notes PDF format में मिलेंगे, जिसको बहुत आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। साथ ही 60 प्लस मॉक टेस्ट में आपका पूरा सिलेबस कवर होगा एंड इसमें से एज इट इज क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। इसके साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक में आपको मिलते हैं previous year questions, most repeated questions and most expected questions. So given WhatsApp numbers पर कांटेक्ट कीजिए व्हाट्सएप के थ्रू एंड जल्दी से इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसकी ज्यादा जानकारी और फ्री वीडियोस के लिए Global Online app को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखोगे, आप देख सकते हो फ्लैट 20% ऑफ चल रहा है, यानी कि एग्जाम तक सिर्फ आपको 3600 रुपीज एक ही बार पे करने होंगे। ओवरव्यू के बाद कंटेंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर डेमो वीडियोस हैं डिफरेंट एजुकेटर्स की, सो आप किसी भी टीचर का कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहाँ पर आपको MCQs lectures, theory lectures, mock test और नोट्स मिल जाते हैं जो कि एग्जाम ओरिएंटेड वे में बनाए गए हैं और पेपर को qualify करने में ये आपको बहुत ही ज्यादा मदद करते हैं। सो, जल्दी से गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। सो, सबसे पहली यूनिवर्सिटी है तक्षशिला यूनिवर्सिटी। अब इस यूनिवर्सिटी की सबसे खास बात यह है कि ये पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में सबसे पुरानी, सबसे बेस्ट और सबसे पहली यूनिवर्सिटी है। ये स्टूडेंट्स, ये कितनी अच्छी बात है कि इंडिया ने ही पूरे विश्व को सबसे पहली यूनिवर्सिटी दी है। तो पहला क्वेश्चन तो एग्जाम में यही आता है कि तक्षशिला क्या है। सो वर्ल्ड की पहली यूनिवर्सिटी ये है। अब देखो बच्चों को पहला कंफ्यूजन यहाँ पर होता है कि तक्षशिला की स्पेलिंग ये है या फिर ये है। लोग सोचते हैं कि ये दो अलग अलग यूनिवर्सिटीज हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इस यूनिवर्सिटी का नाम तक्षशिला भी है और तक्षशिला भी है। कहाँ पर है ये देखो, 2800 साल पहले ये यूनिवर्सिटी थी, ठीक है। एंड नॉर्थ वेस्टर्न रीजन जो है इंडिया का, वहां पर ये यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, ओके। लेकिन अब जैसे इंडिया और पाकिस्तान का जब विभाजन हुआ तो उस दौरान ये यूनिवर्सिटी पाकिस्तान के हिस्से में आ गई थी, ओके। यहाँ पर अब आप देखोगे कि 2700 इयर्स है, यहाँ पर 2800 है, सो ये लेटेस्ट डेटा के अकॉर्डिंग है, ठीक है। सो यहाँ पर इसको आप 2800 लिख सकते हो। रावलपिंडी नाम की एक जगह है पाकिस्तान में जहां पर ये यूनिवर्सिटी है, मतलब अब तो नहीं है, अब इस यूनिवर्सिटी को तोड़ दिया गया है, उसके पीछे भी कारण है, यहाँ पर हम देखेंगे। ये यूनिवर्सिटी बुद्धिस्ट सेंटर था लर्निंग का, बौद्ध शिक्षा यहाँ पर दी जाती थी। अब एक चीज मैं और आपको बताती हूँ कि जितनी भी यूनिवर्सिटीज के बारे में हम आज डिस्कशन करेंगे, मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज जो हैं वो बुद्धिस्ट सेंटर ही होता है। सो, अगर एग्जाम में आपको आंसर नहीं भी आता होगा, तुक्का ही लगाना है तो गो फॉर बुद्धिस्ट सेंटर, क्योंकि मैक्सिमम टाइम्स ये चांसेस होते हैं कि यूनिवर्सिटी वो वाले बुद्धिस्ट सेंटर ही होता है। बुद्धिस्ट सेंटर मतलब जो बौद्ध धर्म के लोग होते हैं वही वहां पर ज्यादातर पढ़ने आते हैं और काम करते हैं, ठीक है। अब देखो तक्षशिला यूनिवर्सिटी, जैसे मैंने बताया, एक बहुत ही ज्यादा फेमस यूनिवर्सिटी है। बहुत से फेमस स्कॉलर्स ऐसे हैं जो यहाँ से पढ़े हुए हैं, ओके। सो इन स्कॉलर्स के नाम भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि आप लोगों ने चाणक्य का नाम सुना होगा, पाणिनि है, चरक है, जीवक है, ये सब ऐसे फेमस स्कॉलर्स हैं जो कि तक्षशिला यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं। आप लोगों ने कौटिल्य का नाम सुना होगा, ये भी इस यूनिवर्सिटी के ही स्कॉलर थे। तो एग्जाम में यही क्वेश्चन आता है, ये चाणक्य और पाणिनि का तो बहुत बार पूछा गया है कि ये दो स्कॉलर्स कौन सी Ancient Indian Universities से पढ़े थे, तो आपको आंसर पता होना चाहिए तक्षशिला, ओके। अब देखो रामायण के हिसाब से जो भरत थे, आपको पता है राजा भरत के बारे में सबने सुना होगा, वो क्या थे? राजा भरत ने अपने पुत्र तक्ष के नाम पर इस शहर की स्थापना की थी और इसीलिए इस यूनिवर्सिटी का नाम तक्षशिला यूनिवर्सिटी रखा गया था। भरत कौन थे? भगवान श्री राम के भाई थे, है ना। तो उन्होंने उनके पुत्र का नाम तक्ष था, उसी नाम पर ये जगह रखी गई और उसी के उन्हीं के नाम पर इस यूनिवर्सिटी का नाम रखा गया था। ये स्थल शुरू में इमारतों के एक क्षितीय रूप से जुड़े समूह के रूप में विकसित होना शुरू हुआ, जहां विद्वान व्यक्ति निवास करते थे, काम करते थे और पढ़ाते थे। सो ये कैसा था? ये रेजिडेंशियल स्कूल भी था, यूनिवर्सिटी भी थी, यानी कि कोई यहाँ पर अगर पढ़ने जाता था तो उनको हॉस्टल की फैसिलिटी भी दी जाती थी। एंड तक्षशिला यूनिवर्सिटी, अब देखो आप लोगों ने एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बारे में सुना होगा, किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए आपको एंट्रेंस देना होता है ना। सो, वैसे ही उस जमाने में भी तक्षशिला यूनिवर्सिटी में ना सिर्फ इंडिया के लोग पढ़ते थे बल्कि बाहर के भी बहुत से लोग पढ़ने आया करते थे। एंड uh, उन लोगों की हमेशा ये डिमांड रहती थी, इस यूनिवर्सिटी की बहुत डिमांड रहती थी, तो इसलिए यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाता था। ओके, सो ये चीजें हैं जैसे यहाँ पर लिखा है देखो, Babylonia, Greece, Syria, Arabia, Phoenicia and China, यहाँ से बच्चे यहाँ पर पढ़ने आते थे। 68 सब्जेक्ट्स थे जो कि यहाँ पर कवर करवाए जाते थे, जिसमें वेद पुराण, भाषाएं, ग्रामर, फिलोसफी ये पढ़ सकते हो, वेद, भाषा, व्याकरण, दर्शन, चिकित्सा, शल्य चिकित्सा, तीरंदाजी, राजनीति, युद्ध कला, खगोल विज्ञान, ज्योतिष, लेखा, वाणिज्य, ठीक है, वाणिज्य के बाद है भविष्य विज्ञान, दस्तावेजीकरण, जादू, संगीत, नृत्य, ये सब चीजें यहाँ पर सिखाई जाती थी। और भी बहुत से सब्जेक्ट्स हैं, लेकिन कुछ ये फेमस सब्जेक्ट्स हैं जिनके लिए तक्षशिला बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध यूनिवर्सिटी मानी जाती थी। ओके, अब देखो यहाँ पर कौटिल्य थे, अर्थशास्त्र के ऑथर जो हैं, Panini, codifier of Sanskrit into today's form, Jivaka medicine के लिए, Vishnu Sharma author and compiler of Panchatantra. Okay, so ये सब चीजें आपको याद रखनी है। हायर एजुकेशन पूरा कॉन्सेप्ट बेस्ड है, अगर जो हिस्ट्री वाले स्टूडेंट्स हैं उनको ये चीजें आती होंगी, बाकी लोग भी बस स्टोरी की तरह याद रखिए, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग यूनिट है। दूसरा आ जाता है नालंदा यूनिवर्सिटी। नालंदा भी एक बहुत फेमस यूनिवर्सिटी थी, जैसे तक्षशिला थी उतनी ही फेमस नालंदा थी। नालंदा कहाँ पर है? बिहार में है। नालंदा यूनिवर्सिटी बिहार में है। एक चीज और बताती हूँ कि पाकिस्तान में ये तक्षशिला यूनिवर्सिटी की बात करें तो ये पाकिस्तान में है और थी, ठीक है, लेकिन कुछ काफी समय पहले एक युद्ध के दौरान इसको तोड़ दिया गया था। अब ये होमवर्क क्वेश्चन मैंने दे दिया कि तक्षशिला यूनिवर्सिटी को खत्म किसने किया था, उसको तोड़ा किसने था, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है। होमवर्क क्वेश्चन दे दिया, आंसर जरूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। सो, नालंदा भी एक फेमस यूनिवर्सिटी है जो कि बिहार में है। ओके, ये भी देखो बुद्धिस्ट स्टडी, मैंने बताया ना बौद्ध अध्ययन के लिए मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज होती है, तो ये भी बौद्ध स्टडीज के लिए थी। इसमें आपको ललित कला, मेडिसिन यानी कि चिकित्सा, मैथ्स यानी कि गणित, एस्ट्रोनॉमी, खगोल विज्ञान, राजनीति, युद्ध की कला, तलवारबाजी, ये सब चीजें सिखाई जाती थी। अब जैसे कंप्यूटर्स हर एक यूनिवर्सिटी में कंपलसरी है, क्योंकि समय की जरूरत है, समय की रिक्वायरमेंट है ये, है ना।
वैसे ही उस समय में क्योंकि राजा महाराजाओं का समय होता था, ये यूनिवर्सिटीज में वही राजा महाराजा चलाया करते थे। जैसे एक यूनिवर्सिटी है राजा जनक। राजा जनक कौन थे? सीता माता के पिता थे, है ना। सो राजा जनक ने भी एक यूनिवर्सिटी अपनी चलाई थी। उस यूनिवर्सिटी का क्या नाम था, ये भी एग्जाम में बहुत बार आया है, ठीक है। सो उस समय क्योंकि राजा महाराजा ही यूनिवर्सिटीज को चलाया करते थे, सो क्या होता था कि उनको इससे युद्ध बहुत कंपलसरी होता था। किसी भी यूनिवर्सिटी में जाते थे तो वहां पर युद्ध लड़ना, तीरबाजी, तलवारबाजी, ये सब जरूर सिखाई जाती थी। अब जैसे मैंने आपको बताया कि एक यूनिवर्सिटी ऐसी भी है जो कि सीता माता के पिता राजा जनक के द्वारा चलाई गई यूनिवर्सिटी थी, वही वहां के मेन मेंबर थे, वही उस सब चीजों को हैंडल करते थे। जैसे अभी गेस्ट लेक्चर्स के लिए बहुत से एक्सपर्ट फैकल्टीज आते हैं ना, वैसे उस दौरान उस यूनिवर्सिटी में राजा जनक आया करते थे, ठीक है। सो ये चीजें भी हम आगे डिस्कस करेंगे। अगली यूनिवर्सिटी है विक्रमशिला। ओके, सो यहाँ पर कहाँ पर लिखा है ये भागलपुर। भागलपुर कहाँ है? बिहार में है। तो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी भी भागलपुर बिहार में है। किंग धर्मपाल जो है पाला डायनेस्टी के, उनके द्वारा इस यूनिवर्सिटी को एस्टैब्लिश किया गया था, उसकी स्थापना की गई थी। ये भी देखो बुद्धिस्ट लर्निंग सेंटर है, क्या है? बौद्ध शिक्षा का केंद्र है ये वाली यूनिवर्सिटी भी। इसलिए मैंने ट्रिक बता दी कि अगर तुक्का ही मारना है, कुछ भी नहीं आता, तो क्या कीजिए, बौद्ध धर्म पे फोकस कीजिए। इसमें क्या होता था, जो विद्वान होते थे बौद्ध शिक्षाओं के प्रसार के लिए भारत के बाहर के राजाओं द्वारा आमंत्रित किया जाता था। जितने भी स्कॉलर्स होते थे ना, जो कि यहाँ पर बुद्धिस्ट टीचिंग करते थे, जो स्टूडेंट्स आए हैं उनको पढ़ाने के लिए जो टीचर्स होते थे, जो बौद्ध धर्म के बारे में उनको बताया करते थे, वो विदेश से बुलाए जाते थे इंडियन राजाओं के द्वारा। इसमें भी देखो लॉजिक सिखाया जाता था, यानी कि तर्कशास्त्र सिखाया जाता था, वेद, खगोल, विज्ञान, शहरी विकास, कानून, व्याकरण यानी कि ग्रामर, ये सब चीजें इस यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती थी। इसके अलावा हम देखो, मैंने आपको बताया है कि आ, हम लोग अभी फर्स्ट अगस्त से एमसीक्यू स्टार्ट करने वाले हैं। सो अगर कुछ रिमेनिंग पॉइंट्स हैं जो कि इन सेशंस में मिस हो चुके हैं, वो उस एमसीक्यू सेशन में आप लोगों को मिल जाएंगे। ओके, अगला है Gujarat first and oldest university कौन सी है? वो है वल्लभी यूनिवर्सिटी। सो, ये एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आ चुका है। वल्लभी विश्वविद्यालय एक प्रसिद्ध प्राचीन विश्वविद्यालय है और ये भी बौद्ध शिक्षा ही देता है, बुद्धिस्ट लर्निंग ही देता है। ओके, अब या अब ये कहाँ पर है? भावनगर डिस्ट्रिक्ट है गुजरात में, वहां पर अब वल्लभी यूनिवर्सिटी है। ठीक है, वल्लभी यूनिवर्सिटी नालंदा और तक्षशिला के जितनी फेमस तो नहीं थी, लेकिन फिर भी एंशिएंट यूनिवर्सिटी है, इंडियन है और एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब यहाँ पर जो हमारा धर्म है, जैसे कि आपको पता है हम सनातन धर्म से जुड़े हुए लोग हैं, तो अपने सनातन धर्म, अपने धर्म ग्रंथ, वेद, पुराण, इसके बारे में बहुत फोकस किया जाता था वल्लभी यूनिवर्सिटी में। एंड सब्जेक्ट्स की लिस्ट यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। लॉ भी पढ़ाया जाता था। अभी तक शायद हम लोगों ने किसी भी यूनिवर्सिटी में लॉ की बात नहीं की है, जिसको कि नित्य शास्त्र कहा जाता है, तो वो भी वल्लभी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता था। स्थिरमती और गोमती इस विश्वविद्यालय के दो प्रसिद्ध छात्र थे। तो ये इतने ज्यादा फेमस भी नहीं थे, कभी एग्जाम में आते भी नहीं, तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। अब देखो एक क्वेश्चन है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, नेट एग्जाम में पूछा गया है, तो अपकमिंग एग्जाम में भी आ सकता है और सेट में भी आ सकता है, ठीक है। हीनयान में विशिष्ट अध्ययन के लिए प्रसिद्ध प्राचीन भारतीय विश्वविद्यालय कौन सा था? वल्लभी था। The famous ancient Indian university in Hinayana had specific studies of Vallabh. कहाँ पर था वो? वल्लभी विश्वविद्यालय था। सो, आज का लास्ट यूनिवर्सिटी का नाम है उदंतपुरी यूनिवर्सिटी, उदंतपुरी विश्वविद्यालय। ओके, ये भी एक Ancient Indian University है जिसमें कि लगभग बारह हजार स्टूडेंट्स पढ़े थे और लगभग लगभग 400 साल तक ये यूनिवर्सिटी चली थी। तो आप देख सकते हो 400 इयर्स तक ये यूनिवर्सिटी रनिंग पर थी, उसके बाद ये बंद हो गई थी। ओके, एंड यहाँ पर आप देख सकते हो जितना भी ये यूनिवर्सिटी आपका बौद्ध धर्म पर फोकस नहीं करती, उदंतपुरी यूनिवर्सिटी जो तिब्बतियन टेक्स्ट है, तिब्बती प्राचीन तिब्बती ग्रंथ जो हैं उसका उल्लेखन यहाँ पर हुआ था। देख सकते हो प्राचीन तिब्बती ग्रंथों में इसका उल्लेख अपने समय के पांच महान विश्वविद्यालयों में से एक के रूप में किया गया था। अब जैसे हमारे ग्रंथ पुराण होते, गीता, महाभारत, ये गीता वगैरह हम सब पढ़ते हैं, वैसे ही तिब्बतियंस के भी अपने कुछ ग्रंथ होते हैं। उनके ग्रंथों में पांच महान विश्वविद्यालयों में एक नाम उदंतपुरी का भी है, क्योंकि तिब्बतियन टेक्स्ट के बारे में इस यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता था। ठीक है, इसके अलावा विक्रमशिला का नाम भी तिब्बतियंस के टेक्स्ट में है, नालंदा है, सोमपुरी है, जगदला है, ये सारे हैं तिब्बतियन टेक्स्ट में फेमस यूनिवर्सिटीज के नाम पर लिखे हुए। ठीक है, जैसे देखो धर्मपाल ऑफ पाला डायनेस्टी, यहाँ पर भी हमने पढ़ा था। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी भी किसके द्वारा स्थापित स्थापित की गई थी? किंग धर्मपाल के द्वारा, जो कि पा, पाला डायनेस्टी के किंग थे। वैसे ही उदंतपुरी भी की गई थी इन्हीं के द्वारा। ठीक है, Acharya Shri Ganga who was the professor of Vikramshila University was a graduate of this Odantapuri University. So ये देखो कितनी फेमस यूनिवर्सिटी है। एक प्रोफेसर जो कि विक्रमशिला यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हुए थे, वो इस यूनिवर्सिटी में यानी कि उदंतपुरी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया करते थे। सो, इतनी फेमस, जैसे अभी आई आई टीज वगैरह के नाम चलते हैं ना, वैसे ही ये वाली यूनिवर्सिटीज़ उस ज़माने की फेमस यूनिवर्सिटीज़ थी जहाँ पर आने के लिए लोग बहुत डिमांड रहती थी, लोग बहुत पसंद करते थे इन यूनिवर्सिटीज़ में आने का। So thank you so much everyone for watching this video. कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरीज हो, बेझिझक मुझे कमेंट करके पूछिएगा, हमेशा की तरह आपका रिप्लाई ज़रूर होगा। एंड, uh, जितने भी रिमेनिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। So thank you so much and I wish you all the very.